हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GS IQ EDUCATION के इस यूट्यूब चैनल पे। NCERT का ये जो आ, हर एक सब्जेक्ट का जो सार चल रहा है, NCERT सार का सार संग्रह जो चल रहा है, उसमें हम लोगों ने आ, पिछले वीडियो में हम लोगों ने हिस्ट्री, आधुनिक भारत का इतिहास को देखा है, मिडिवल हिस्ट्री को भी हम लोगों ने देख लिया है, और उसके बाद से फिर बायोलॉजी का भी एपिसोड आ चुका है, उसके बाद से फिर फिजिक्स का भी आया है, केमिस्ट्री का भी आया है। तो ये बहुत ही अच्छी पुस्तक है कॉस्मोस पब्लिकेशन की, महेश कुमार बर्नवाल की है, जिसमें छः से लेकर के बारहवीं कक्षा तक के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उसको इसमें इंक्लूड किया गया है। तो अगर आप लोगों के पास बुक नहीं है तो आप लोग जा करके मार्केट से ले सकते हैं, अगर आ, मिल जाए तो। अगर नहीं तो फिर भी इस वीडियो को आप एक से दो बार देखिएगा तो आपको याद हो जाएगा, और एग्जाम से पहले जरूर एक बार देख लें। वीडियो कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, बस यही वीडियो मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो को कम से कम 25, अधिक से अधिक 25 मिनट तक ही मैं इसको बना पाऊँ। और इसलिए कि बहुत सारे लोगों का ये पर्सनल मैसेज भी आया था कि इतना लंबा वीडियो, जैसे कि पिछला वीडियो मैंने अपलोड किया था वो 38 मिनट का हो गया था, तो उतना ज़्यादा देर का वीडियो ना बनाया जाए और मुश्किल से मतलब मैक्सिमम 25 से लेकर के 25 मिनट तक का ही वीडियो या फिर 25 से 30 मिनट तक का ही वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इसको बस क्या करना है कि आप एक से दो बार इस वीडियो को देखिए और देखने के बाद में पता मतलब आपका देखिएगा तैयारी कितना अच्छा हो जाएगा। आपने जो भी तैयारी किया है उसमें ये चार चांद लगा देगा और एग्जाम में अच्छे मार्क्स और क्वेश्चंस नहीं छूटने की संभावना बहुत कम रहेगी, ठीक है। तो एग्जाम देने से पहले भी ये BPSC के लिए इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ NTPC के एग्जाम जो 15 दिसंबर से नोटिफिकेशन आया है कि चालू होने वाला है, फिर ESI के एग्जाम हो गया, enforcement sub inspector, Bihar enforcement sub inspector का, फिर सब इंस्पेक्टर का एग्जाम है, या अदर जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जिसमें जीएस की वैल्यू है, जीएस जिसमें पूछा जाता है, उसमें ये इम्पोर्टेंट साबित हो सकता है, क्योंकि इस इस बुक में इस प्रश्न को इस तरह से लिखा गया है जो एग्जाम में मतलब देखा जाए तो हमेशा पूछा जाता रहा है, ठीक है। तो और हाँ, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आ, बदले में हमको कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा आप लोगों को अगर ये मेरा एपिसोड अच्छा लग रहा है तो आप लोग इस चैनल को थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए और इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कर लीजिएगा। अगर मेरी पूरी वीडियो को आप लोग देख देखते हैं तो कमेंट में आप अपना एक अच्छा सा सलाह, अपनी एक अच्छी सी प्रतिक्रिया वहाँ पे दे देख वहाँ पे आप लोग दे सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से दो सेकेंड लगेगा लाइक करने में और 20 से 30 सेकेंड लगेगा कमेंट करने में। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी बता दीजिएगा कि NCERT का सार संग्रह यहाँ पे ये G S I Q education YouTube channel पे चल रहा है। ठीक है, तो आज का जो हम सब्जेक्ट बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट लेते हैं, भारतीय और भारतीय राज व्यवस्था यानी कि indian polity. indian polity एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें एक बार अगर अच्छा से आप लोगों ने, जैसे एम लक्ष्मीकांत की पुस्तक है या फिर आ, कोई भी पॉलिटी की पुस्तक को आप लोगों ने एक बार अगर पढ़ा है तो उससे मतलब वो ये दिमाग में बैठ जाता है और ये इससे क्वेश्चन गलत होने का लगभग 80% चांस रहता है कि एक बार पढ़ लेने के बाद में क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। ठीक है, तो चलिए हम बिना देरी किए हुए चालू करते हैं, शुरू करते हैं भारतीय राज व्यवस्था, indian polity और indian polity का देखते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो भारतीय राज व्यवस्था में हम लोग का जो पहला टॉपिक है वो भारत का संवैधानिक विकास, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया। मतलब भारत का जो संविधान संविधान जो बना वो किस तरह से बना और कहाँ से निकल करके आया, कैसे बना, तो उसमें कौन-कौन सी प्रोसीजर जो पहले अपनाए गए थे जब ब्रिटिश क्राउन का यहाँ पे शासन था, तब कौन-कौन सा एक्ट लाया गया, किसके थ्रू ये भारतीय संविधान बना, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो फिर यहाँ पे जैसे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, कहाँ की गई, तो कलकत्ता में 1774 ईस्वी में की गई थी। उसके बाद से फिर देखेंगे कि भारतीयों को भारत के प्रशासन में भाग लेने का अधिकार का अधिनियम के द्वारा प्राप्त हुआ, तो चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा हुआ। मतलब कि ब्रिटिश क्राउन जब का जब शासन था तो यहाँ के भारत के जो लोग थे उसको प्रशासन में भाग लेने का कोई अधिकार ही नहीं था, लेकिन 1833 का जो चार्टर एक्ट आया उसके बाद से भारत भारत के प्रशासन में भाग लेने का भारतीयों का अधिकार मिल गया। नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा पारित हुई, किस अधिनियम के द्वारा प्राप्त हुई, तो भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के द्वारा। केंद्रीय विधानमंडल सर्वप्रथम किस अधिनियम द्वारा द्विसदनीय यानी कि बाइकैमरल बनाया गया, तो 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा जो केंद्रीय विधानमंडल था उसको द्विसदनीय बना दिया गया। भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस निरस्त करने की शक्ति मूलतः किस अधिनियम से प्रेरित है, तो भारत शासन अधिनियम 1935 से प्रेरित है। अब देखेंगे यहाँ पे कि भारत का संवैधानिक विकास जो था, मतलब जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो बना, तो उसका विकास कहाँ से हुआ, उसका ओरिजिन कहाँ से था और किस तरह से वो आगे की ओर जो अभी हम लोगों के पास संविधान है तो वो किस तरह से बना। ठीक है, तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ भारत में शासन कर भारत में व्यापार करने के पॉइंट ऑफ व्यू से आई, लेकिन वो बाद में यहाँ पे शासन करने लगी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत हम देखते हैं कि सबसे पहले जो बना वो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर बना और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, ठीक है। और रेगुलेटिंग एक्ट के बाद में पिट्स इंडिया एक्ट आया, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में आया था। फिर उसके बाद से चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे आया, सत्रह सौ तिरानवे में ही परमानेंट सेटलमेंट यानी कि अस्थायी बंदोबस्त का कानून आया था, ठीक है। फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह आया, फिर चार्टर, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस आया, फिर चटा-, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन आया, जिसके, अ, बाद में, अ, अ, मतलब ये जो था वो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत ये सब सारे प्रावधान, मतलब, अ, संवैधानिक विकास के सब सारे प्रावधान थे, एक्ट थे। फिर देखते हैं कि जब ब्रिटिश शास-, ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत जब चला गया, मतलब जो भारत था वो ब्रिटिश क्राउन के ब-, ब्रिटिश क्राउन उस पे मतलब अपना पूरा आधिपत्य कर लिया, वो शासन करने लग गया। तब हम देखते हैं कि वहां पे जो पहला एक्ट आया, अधिनियम आया, तो भारत शासन अधिनियम उसको बोला गया। ये सब सारे एक्ट थे जो कंपनी के थे, ईस्ट इंडिया कंपनी की थी। लेकिन जब ब्रिटिश सरकार खुद भारत पे अपना आ-, मतलब भारत पे अपना स्थायित्व बना लिया, भारत को पे खुद से राज करने लगा, तो उस समय जो एक्ट बना उसको भारत शासन अधिनियम के नाम से हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले आया भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन में आया, जिसके थ्रू जो पूरा भारत का जो, अ, साम्राज्य था वो कहाँ चला गया, वो ब्रिटेन के क्राउन के, अ, हाथ में चला गया। फिर उसके बाद से फिर भारत परिषद अधिनियम आया अठारह सौ इकसठ में बना। फिर उसके बाद से बना तो भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे बना। फिर भारत परिषद अधिनियम जो बना उन्नीस सौ नौ में बना, जि-, जिसको, अ, मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है, इसी में वो भी आएगा, ठीक है, आगे आएगा उसको देखेंगे। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस बना, फिर भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस बना, और यही उन्नीस सौ पैंतीस वाला जो अधिनियम है इसी से संविधान का बहुत सारा भाग को हम लोग जो अभी वर्तमान में जो संविधान है उसमें देखने को मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद से भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस आ गया, भारत उस समय पूरी तरह से स्वतंत्र हो गया, तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस लाया गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि केंद्र में द्वैत शासन व्यवस्था यानी कि डायरकी सिस्टम किस अधिनियम के द्वारा लागू की गई थी, तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा लागू की गई थी। ब्रिटिश भारत में किस अधिनियम में संघीय शासन का प्रावधान था, तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कि अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का, अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था, तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में किया गया था। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के मध्य किया गया शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस पर आधारित है। नेक्स्ट है कि एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किसके द्वारा किया गया था, तो क्रिप्स मिशन के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किसके अंतर्गत किया गया था? तो कैबिनेट मिशन 1946 के अंतर्गत किया गया था। कैबिनेट मिशन द्वारा प्रस्तुत योजना के अनुसार संविधान सभा में प्रांतों के प्रतिनिधियों का निर्वाचन किस अनुपात में था? तो 10 लाख जनसंख्या जो थी उस पे एक सदस्य का यहाँ पे मतलब निर्वाचन का चुनाव करना था, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया गया था? तो विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा किया गया था। अब देखते हैं कि जो अंतरिम सरकार जो वर्ष 1946 में बनी थी उसमें कौन-कौन से सदस्य थे और वे सदस्य जो थे वो कौन-कौन से विभाग से संबंधित थे, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू जो थे वो राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल संबंध तथा विदेशी मामले के ये सदस्य मतलब विदेशी मामले को ये देखरेख करते थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करें तो यह गृह सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के प्रमुख थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि के थे। जॉन मथाई जो थे उद्योग एवं नागरिक आपूर्ति थे। जगजीवन राम श्रम से संबंधित थे। सरदार बलदेव सिंह जो थे वो रक्षा से थे। यहाँ पे एक ट्रिक है कि बलदेव यानी कि बल, बल से ही तो रक्षा होती है ना, तो सरदार बलदेव सिंह जो थे वो रक्षा से संबंधित थे। लियाकत अली खान जो थे वो वित्त से संबंधित थे और सी राजगोपाल चारा सॉरी सी राजगोपालाचारी जो थे वो शिक्षा एवं कला से संबंधित थे। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत शासन अधिनियम 1919 की समीक्षा करने के लिए 1927 ईस्वी में साइमन कमीशन का गठन किया गया था। ये ये वही साइमन कमीशन जो बाद में आया था जिसमें लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, उसके विरोध में जो प्रदर्शन कर रहे थे तो लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं, और ये साइमन कमीशन का गठन जो हुआ था वो साइमन कमीशन में कौन ऐसा रिपोर्ट था जिसको आ, मतलब वो विरोध हो रहा था भारत में, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। ये मॉडर्न हिस्ट्री का पोर्शन है, लेकिन आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि साइमन कमीशन का यहाँ पे भारत में विरोध क्यों किया जा रहा था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप यानी कि ड्राफ्ट जो था वो सर वी एन राव द्वारा तैयार किया गया था, ठीक है। और ड्राफ्ट कमेटी के जो मेंबर थे कौन थे, तो वो थे भीमराव अंबेडकर। लेकिन वो जो तैयार जो प्रथम जो ड्राफ्टिंग प्रथम जो प्रारूप तैयार जो किया गया था वो कौन थे, तो सर वी एन राव द्वारा तैयार किया गया था। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तो और इसके पहले डॉक्टर सच्चिदा सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था, तो वो अस्थायी सदस्य थे, ठीक है। और संविधान सभा में पंडित नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया, तो 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। मतलब ऐसा उद्देश्य कि इसी उद्देश्य को लेकर के हम लोग संविधान का निर्माण करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं कि नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा में कब स्वीकृत हुआ? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृत किया गया। भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो जब संविधान जब बन रहा था तो बनने के उस टाइम पीरियड में टोटल 12 अधिवेशन किए गए थे। ठीक है, नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो तो ये तो याद रहना चाहिए हमेशा, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो संविधान सभा, संविधान का बनने में टाइम जो लगा था वो दो वर्ष ग्यारह महीना और अठारह दिन लगा था। भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो सर वी एन राव थे। भारत की संविधान सभा ने वर्तमान रूप में राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता कौन किया था? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, यही अस्थायी अध्यक्ष ने थे जो जिसने संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की थी। भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया। भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। यहाँ पे संविधान सभा जो थी यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी उसके बारे में थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष तथा 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। संविधान निर्माण का प्रारंभ 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव यानी कि ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से हुआ, जिसे 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अंगीकृत किया गया, जबकि 26 जनवरी 1950 को इसे पूर्णतः यानी कि पूर्णतः लागू यानी कि एग्जीक्यूट कर दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान किसके द्वारा अधिनियमित किया गया? तो संविधान सभा द्वारा अधिनियमित किया गया। जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया था? तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। भारत सरकार द्वारा अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अंगीकृत किया गया था, कब किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को किया गया था। संविधान सभा की सलाहकार समिति जो थी यानी कि एडवाइजरी कमेटी जो थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल यानी कि लौह पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अब यहाँ पे देख लेते हैं, एक बॉक्स है जिसमें प्रमुख समितियां एवं उसके जो अध्यक्ष थे कौन कौन थे तो उसको देखते हैं। जैसे कि संघ शक्ति समिति, तो संघ शक्ति समिति के जो अध्यक्ष थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। संघीय संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू थे।
प्रांतीय संविधान समिति जो थे वो के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। प्रारूप समिति जो था वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति जो था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। प्रक्रिया समिति, प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। राज्यों के लिए समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। संचालन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा के कार्यों से संबंधित समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के कार्यों से संबंधित समिति के अध्यक्ष जीवी मा, मावलंकर थे। एक बॉक्स में यहाँ ओवरव्यू दिया गया है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान की प्रारूप समिति में छह अन्य सदस्य N Gopala Swami Ayyangar, doctor K M Munshi, B M Mitra, बाद में इनके स्थान पर इन एन माधव राव, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, सैयद मोहम्मद सादुल्ला तथा डीपी खेतान, जो इनके बाद में स्थान पर टीटी कृष्णा कृष्णामाचारी थे कृष्णमाचारी थे, ठीक है। नेक्स्ट है कि संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन कब किया था? तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन किस प्रेसिडेंसी से हुआ था? तो बंबई प्रेसिडेंसी से। ये बहुत ही विवादित प्रश्न रहा है और ये हमेशा एग्जाम में पूछा भी जाता है, तो इसको याद रख लीजिए कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन किस प्रेसिडेंसी से हुआ था? तो बंबई प्रेसिडेंसी से हुआ था। नेक्स्ट है कि भारत का संविधान मूलतः दो भाषाओं हिंदी तथा अंग्रेजी में लिखा गया था और सभी सदस्यों ने इन दोनों प्रतियों पर हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखेंगे कि संविधान के विभिन्न प्रावधान एवं उनके स्रोत, यानी कि various provisions of the constitution and their sources. ठीक है, मतलब संविधान जब बना तो संविधान बनाने के लिए पहले से कहाँ से किन सारे प्रावधानों को एडॉप्ट किया गया, किस देश से लिया गया, उसी के बारे में यहाँ पे हम लोगों को देखना ये इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम में। तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज जो आर्टिकल 51 ए में है का विचार किस देश के संविधान से लिया गया था? तो रूस के संविधान से लिया गया था। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये हमेशा एग्जाम में पूछता है, बहुत ही फेमस प्रश्न है ये भी। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को यानी कि डीपीएसपी जिसको बोलते हैं, यानी कि directive principles of state policy की संकल्पना किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो आयरलैंड से प्रेरित है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत यानी कि principle of liberty, equality and fraternity की किस देश से लिया गया था? तो फ्रांस का। और फ्रांस में जो क्रांति चल रही थी जो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में समाप्त हुआ था वहां पे, तो उस समय जो क्रांति चल रही थी तो उस समय उसका जो एक मोटो था, यानी मोटो बोले तो एक नारा था, एक कॉन्सेप्ट जो था वो इसी का था। किसका था? तो स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत, जिसको हम अंग्रेजी में principle of liberty, equality and fraternity बोलते हैं।
तो ये कहाँ से लिया गया था? तो फ्रांस से लिया गया था। तो भारत में न्यायिक पुनरावलोकन यानी कि जो जुडिशियल रिव्यू की जो संकल्पना है वो किस देश के संविधान से ली गई है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है। ठीक है, नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान एक विशेष संविधान सभा द्वारा निर्मित एवं लिखित संविधान है। इस दृष्टिकोण से भारतीय संविधान अमेरिकी संविधान के समतुल्य है। मतलब बोला जा सकता है कि इस भारतीय जो संविधान है वो अमेरिकी संविधान के समतुल्य है। तो कैसे है? तो क्योंकि जब ये विशेष संविधान सभा द्वारा संविधान का जो निर्माण किया गया था और एक लिखित संविधान है, इसलिए ये भारतीय संविधान जो है वो अमेरिकी संविधान के समतुल्य है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में संवैधानिक संशोधन जो हुआ था यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का जो प्रावधान है वो किस देश से लिया गया था? तो दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका से लिया गया था। दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया था? तो संवैधानिक संशोधन। भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध यानी कि इमरजेंसी प्रोविजंस है जो आर्टिकल 352 से लेकर के 360 यानी कि तीन सौ बावन से लेकर के 360 तक है, वो कहाँ से लिया गया? तो जर्मनी से लिया गया है। शक्तिशाली केंद्र के साथ भारत की संघात्मक व्यवस्था यानी कि फेडरल सिस्टम किस देश से संविधान से प्रेरित है? तो कनाडा से है। इसमें कंफ्यूजन होता है कि फेडरल का जो सिस्टम है वो अमेरिका से लिया गया है कि कनाडा से लिया गया, तो इसका आंसर होगा कनाडा से लिया गया है। भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची यानी कि कंकरेंट लिस्ट किस देश से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में निहित विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया यानी कि प्रोसेस एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? तो जापान से। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज वही इक्यावन का क यानी कि 51 का ए, ये आ, मतलब आर्टिकल है, उसमें ये मूल कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। ये जो मूल कर्तव्य है वो कहाँ से लिया गया है, किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो रूस के संविधान से प्रेरित है। भारतीय संविधान में संसदीय विशेषाधिकार यानी कि पार्लियामेंट्री प्री प्रिविलेज की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? तो ब्रिटेन, यानी कि संसदीय जो विशेषाधिकार का जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटेन से लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, और ब्रिटेन का आप लोगों को पता होगा कि ब्रिटेन का जो संविधान है वो अलिखित है, यानी लिखा हुआ नहीं है। भारत के संविधान में सम्मिलित मूल अधिकार यानी कि फंडामेंटल राइट्स किस देश के संवैधानिक प्रावधानों से प्रेरित है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए से मतलब ये प्रावधानों से प्रेरित है। ठीक है, नेक्स्ट है कि विभिन्न देशों के संविधानों से लिए गए प्रावधान, तो एक तरफ देश है जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या-क्या लिया गया है, तो प्रस्तावना के सब में है जैसे कि हम भारत के लोग हैं, मूल अधिकार है, स्वतंत्र न्यायपालिका है, न्यायिक पुनरावली पुनरावलोकन है जिसको जुडिशियल रिव्यू बोला जाता है, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाए जाने की जो प्रक्रिया होती है वो है, राष्ट्रपति पर महाभियोग है। उसके बाद से चलिए कमेंट में बताइए कि राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है वो किस अनुच्छेद के द्वारा लगता है।
जनहित याचिका है, ठीक है, जो हम लोग पीआईएल जो दायर करते हैं वो इसी को जनहित याचिका बोलते हैं। न्यायिक पुनरावलोकन प्रणाली तो ये तो है ही, उसके बाद से उपराष्ट्रपति का पद है, उसके साथ साथ यथोचित विधि प्रक्रिया यानी कि एक मतलब लॉ का जो प्रोसेस है वो यथोचित तरीके से है, ठीक है। तो ये हम यूएसए से लिए हैं। अब ब्रिटेन से हम लोगों ने क्या क्या लिया है, तो ब्रिटेन से लिया है विधि का शासन, मतलब जो भी शासन होगा वो भाई मतलब जो वो मतलब लॉ के थ्रू होगा, ठीक है। संसदीय शासन प्रणाली है, जैसे संसदीय शासन प्रणाली में आपको संसद तीन चीजों से मिलकर के बना है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। तो ये प्रणाली जो है ब्रिटेन से ली गई है। एकल नागरिकता है यहाँ पे, मतलब आप बिहार में रहो, झारखंड में रहो, या फिर आप किसी भी भारत के किसी भी राज्य में रहो, लेकिन आप भारतीय हो, ठीक है। इसके लिए आपको एक ही वोटर आईडी कार्ड, एक ही चीज, आपको एक ही नागरिकता मिलती है। द्विसदनीय व्यवस्था यहाँ पे जो है वो ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद से विधि निर्माण की प्रक्रिया यानी कि लॉ बनाने की जो प्रोसेस है वो भी ब्रिटेन से लिया गया है। सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव जीत का निर्णय, मतलब जो जो पार्टी ज्यादा वोट से जीतता है उसी को मतलब चुनाव, वही चुनाव जीतता है, ठीक है। तो ये भी प्रोसेस जो है वो ब्रिटेन से लिया गया है। विधायिका में अध्यक्ष पद की भूमिका, जो विधायिका में दोनों पक्ष यानी विपक्ष और पक्ष की दोनों की बात को, बहस को सुनता है, तो वो एक निर्णय लेता है, तो वो जो भूमिका है अध्यक्ष की वो कहाँ से लिया गया, तो ब्रिटेन से लिया गया है। फिर संसदीय विशेषाधिकार भी है, संसद को मतलब एक विशेष अधिकार भी मिला हुआ है, वो ब्रिटेन से ही लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका से हम लोगों ने क्या क्या अडॉप्ट किया है भारतीय संविधान में, इसको जरा देखते हैं। तो संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। जो संविधान में हम लोग अमेंडमेंट जो करते हैं, जैसे कि आ, अभी आ, मतलब ये आर्थिक सर्वेक्षण जो सॉरी आर्थिक सर्वेक्षण नहीं, सवर्णों के लिए दस परसेंट जो आरक्षण आया था, वो भी हम लोगों ने क्या किया है, संविधान में संशोधन किया है। जीएसटी लाया, वो भी संविधान में संशोधित करके लाया। तो उसमें ये दक्षिण अफ्रीका से जो संशोधन की प्रक्रिया है जो दक्षिण अफ्रीका से है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जो होता है वो दक्षिण अफ्रीका से ही लिया गया है, ठीक है। कनाडा से हम लोगों ने क्या क्या लिया है, तो सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था लिया है, यानी कि सारी जो शक्ति है वो शक्ति का तो चूंकि विकेंद्रीकरण यानी कि बंटवारा है, लेकिन फिर भी अगर देश वाली बात आती है तो सशक्त केंद्र में वो जो सशक्त केंद्र के साथ एक जो संघीय व्यवस्था जो है फेडरल फेडरल प्रोसीजर जो है वो कनाडा से लिया गया है। शक्तियों का वितरण तथा अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, यानी कि शक्तियों का वितरण, जैसे कि तीन सूची है ना, राज्य सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। तो राज्य सूची में मतलब राज्य के कार्यों का वर्णन कर, राज्यों को कुछ शक्तियाँ दी गई कि आप इस पे कानून बनाओगे, केंद्र में कुछ शक्तियाँ दी गई है कि केंद्र सूची में कि केंद्र केवल सब बनाएगा, और जिन चीजों पे ज्यादा प्रॉब्लम हो उस पे वो कौन करेगा, तो केंद्र करेगा। यानी कि सारी अवशिष्ट जो शक्तियाँ होगी वो कहाँ निहित है, तो केंद्र में निहित है, उसको समवर्ती सूची के अंतर्गत हम लोग रखे हुए हैं। और ये प्रोसेस है जो कनाडा से लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं कि केंद्र द्वारा राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, कमेंट में बता सकते हैं। तो लिखिए कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है। सीधी सी बात है, केंद्र द्वारा किया जाता है राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति। उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन, संघात्मक विशेषताएँ, तो ये सब जो है प्रोसेस वो कनाडा से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया से हम लोगों ने क्या क्या लिया है, तो ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची लिया है। अभी मैंने समवर्ती सूची की बात की, जिसमें मतलब गौर केंद्र सरकार क्या करती है कि अवशिष्ट शक्तियों का उसमें प्रोसेस दिया गया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि व्यापार वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता संबंधी जो भी प्रोसेस है वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त जो बैठक होती है वो 108, जिसमें आ, मतलब 108 में संयुक्त बैठक होती है, आर्टिकल 108 है, तो वो जो है वो कहाँ से लिया गया, तो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। आयरलैंड से हम लोगों ने क्या क्या लिया है, सब जगह से लिया, तो आयरलैंड से भी देखते हैं क्या क्या लिया गया है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये, और मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है संविधान का डीपीएसपी, जिसपे राज्य अपना मतलब ये जो परिवर्तनीय नहीं होता है, डीपीएसपी परिवर्तनीय नहीं होता है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता है, इस पे राज्य सरकार अपना कानून बनाती है, उसी को मतलब उसका उसी से कानून बनाती है राज्य के विकास के लिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो आयरलैंड से लिया गया है। राष्ट्रपति की जो निर्वाचन की पद्धति जो होती है, कैसे उसका चुनाव होगा, उसका प्रोसेस कैसे है चुनाव का, जैसे कि एकल संक्रमण मत पद्धति के द्वारा किया जाता है, तो ये जो है आयरलैंड से लिया गया। और राज्यसभा में सदस्यों का जो नामांकन होता है वो भी कहाँ से लिया गया है, तो आयरलैंड से लिया गया है। अब हम बात करते हैं फ्रांस की। तो फ्रांस से हमारे संविधान में किस किस चीजों को लिया गया है, तो सबसे पहले गणतंत्रात्मक व्यवस्था, यानी कि जो भी यहाँ पे रूल होगा कौन करेगा, तो लोगों के द्वारा बनाए गए कानून के द्वारा होगा, यानी कि गणतंत्रात्मक होगा। गण का मतलब होता है लोग, पब्लिक, यानी कि हम लोग, हम और आप मिल करके ही हम लोग यहाँ पे व्यवस्था को बनाए रखेंगे, ठीक है। फिर स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का कॉन्सेप्ट, ठीक है। फिर बात करते हैं हम रूस की। सब तो सब जगह से तो लिया, लेकिन अब रूस से भी हम बात करते हैं। रूस हमारा बहुत ही अच्छा दोस्त है, तो उससे हम लोगों ने क्या क्या चीज लिया है, तो मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य मैंने फंडामेंटल ड्यूटीज, जैसे कि राष्ट्र का सम्मान करना, राष्ट्र के राष्ट्र ध्वज का, राष्ट्रगान का सम्मान करना, ठीक है, देश की एकता और अखंडता को बनाए रखना, भाईचारे की जो प्रवृत्ति है उसको बनाए रखना, ये सब कहाँ, ये मूल कर्तव्य के अंतर्गत आता है। ये सब कहाँ से लिया गया है? तो रूस से लिया गया है। प्रस्तावना में सर, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय का आदर्श, ये प्रस्तावना जो भी है वो भी रूस से ही लिया गया है। जैसे जिसमें हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, आ, मतलब ये जो प्रस्तावना है ये कहाँ से लिया गया है? हम लोग पढ़ते हैं ना प्रस्तावना, तो ये रूस से लिया गया है। जर्मनी से हम लोगों ने आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन, जैसे कि जर्मनी जो है वहां पे जैसे कि इमरजेंसी लग गया, तो इमरजेंसी जो तीन सौ बावन से लेकर के 360 आर्टिकल जो है उसमें आपातकाल का प्रावधान किया गया है। तो उसमें जो आपातकाल जब लग जाएगा तो मूल अधिकारों का हम लोग स्थगन कर देते हैं। केवल आर्टिकल जो ट्वेंटी फर्स्ट जो है, जैसे कि right to dignity to life, यानी कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को छोड़ के बाकी सारे फंडामेंटल राइट्स को स्थगित मतलब रोक दिया जाता है, ठीक है। फिर जापान से हम लोगों ने क्या किया तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक है, जापान से लिया है। भारतीय संविधान में विधि निर्माण प्रक्रिया ब्रिटेन से, जबकि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से ली गई। यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए बहुत ही एक मतलब लिख दिया गया है कि भारतीय संविधान में विधि निर्माण प्रक्रिया ब्रिटेन से, जबकि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से ली गई है। चलिए आज के वीडियो थोड़ा ज्यादा लंबा हो गया, तो चलिए आज के लेक्चर में इतना ही। अगर ये आ, मतलब ये एपिसोड आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके आप लोगों ने अगर यहाँ तक वीडियो को देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा आपको, और टेलीग्राम के लिंक से जुड़ जाइए। और टेलीग्राम पे और भी इसके पीडीएफ भी ये सब आ, सारे शेयर किए जाते हैं, तो और भी जो भी इंपॉर्टेंट चीजें वहाँ पे शेयर की जाती है, तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए। और प्लीज इस चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद में वो बेल आइकन को आप लोग प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास मिले। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।